Welcome to MKR, मेरा नाम है Mandeep. आज की वीडियो में करेंगे Class 9th के सब्जेक्ट MATHS का चैप्टर नंबर 2 जिसका नाम है Polynomials। Polynomials की ये इंट्रोडक्शन वीडियो होगी। सो इस इंट्रोडक्शन वीडियो में हमें कॉन्सेप्ट समझने हैं और जो भी एक्सरसाइज के क्वेश्चंस को सोल्व करने के लिए फॉर्मूलों की जरूरत है वो समझने हैं। दोनों को समझेंगे एग्जाम्पल्स के साथ। इंट्रोडक्शन वीडियो के अलावा अगर इस चैप्टर की जो भी एक्सरसाइजेज हैं 2.1 से लेके 2.5 तक सभी को अलग-अलग वीडियो में सोल्व किया गया है। सभी के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए हैं। इंट्रोडक्शन कंप्लीट करने के बाद एक्सरसाइजेज को भी कंप्लीट कर लेना है। सो इंट्रोडक्शन स्टार्ट करते हैं चैप्टर का नेक्स्ट पेज से। सबसे पहले पोलिनोमियल चैप्टर का नाम है, तो पोलिनोमियल क्या होता है यही समझते हैं। पोलिनोमियल में सबसे पहले समझना है हमें टर्म्स को। क्या होती हैं टर्म्स? टर्म होती है हमारी एक एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन। एग्जाम्पल ले लेते हैं, जैसे यहां पर है टू एक्स। टू हमारा एक नंबर है और एक्स को कहेंगे वेरिएबल। जो भी हमारी टर्म होती है उसमें जो नंबर पार्ट है, टू हमारा नंबर पार्ट है, नंबर पार्ट को कहा जाता है गाइज कोफिशिएंट। याद रखने वाली चीजें हैं ये। टू यहां पर हमारा कोफिशिएंट है और जो भी हमारा नंबर के अलावा बचा है, नंबर के अलावा क्या बचा है, एक्स बचा है, तो इस एक्स को हम कहेंगे वेरिएबल। जो भी हमारे एल्जेब्रिक एक्सप्रेशंस होते हैं उसमें नंबर पार्ट कोफिशिएंट और उसके अलावा जो भी बचा है वो हो जाएगा वेरिएबल। वेरिएबल की जगह ज्यादातर आपको X, Y, A, B, C इस तरह की कुछ चीजें देखने को मिलेंगी। सो यहां पर ये हमारी एक टर्म हो गई है टू एक्स। टू एक्स का मतलब होगा टू और एक्स एक दूसरे के साथ मल्टीप्लाई हैं। जो भी हमारी ये टर्म है ये अपने आप में भी एक पोलिनोमियल है। कैसे है ये आगे आप समझ पाओगे। टर्म समझ ली हमने, नंबर पार्ट होता है और एक वेरिएबल होता है। नंबर पार्ट को कोफिशिएंट कहा जाता है। इसके आगे हमें दिया है यहां पर पोलिनोमियल। क्या होता है? It is a chain of terms. कई सारी टर्म्स की चेन होती है गाइज पोलिनोमियल। अब कितनी टर्म्स हो सकती हैं एक पोलिनोमियल में? एक टर्म भी हो सकती है, दो टर्म भी हो सकती हैं, तीन टर्म भी हो सकती हैं, या उससे ज्यादा, चार टर्म, पांच टर्म, कितनी भी टर्म और ज्यादा हो सकती हैं। यानी कि अगर कोई भी एक ऐसी टर्म, सिंगल टर्म है, जैसे कि यहां पर हमारा टू एक्स था ऊपर एग्जाम्पल में, ये अपने आप में एक पोलिनोमियल होगा। इसी तरह से अगर एक से ज्यादा टर्म है तो भी उसे पोलिनोमियल कहेंगे। जैसे एग्जाम्पल के लिए यहां पर लिख देता हूं गाइस टू एक्स प्लस में फाइव है। जो भी हमारी टर्म्स हैं वो हम कैसे पहचानेंगे? देखो गाइस, जो भी हमारी अलग-अलग टर्म्स हैं उनके बीच में प्लस या फिर माइनस का साइन होगा। जैसे आप देख सकते हैं टू एक्स हमारी एक टर्म है, इससे नेक्स्ट हमारा फाइव एक अलग टर्म है, सेकंड टर्म है इस पोलिनोमियल की, क्योंकि इनके बीच में लगा है यहाँ पर प्लस का साइन। अब और एग्जाम्पल भी ले लेते हैं। एग्जाम्पल यहाँ पर मैं लिखता हूं guys two x square plus में आ जाएगा यहाँ पर थ्री एक्स प्लस में आ जाएगा यहाँ पर सिक्स है। ये हमारा एक ऐसा पोलिनोमियल है जिसमें कितनी टर्म्स हैं, तीन अलग अलग टर्म्स हैं, एक ये वाली टर्म, ये सेकंड वाली, ये थर्ड वाली, टोटल तीन टर्म हो जाती हैं इस वाले पॉलिनोमियल में। और भी बहुत सारे एग्जाम्पल लिए जा सकते हैं, जैसे यहाँ पर मैं लिख देता हूँ गाइस एक्स स्क्वायर प्लस में आ जाएगा यहाँ पर एक्स प्लस में यहाँ पर आ जाएगा वन, तो ये भी हमारा क्या होगा, टर्म हो, पॉलिनोमियल होगा। पॉलिनोमियल कैसे होगा, क्योंकि इन वाली टर्म्स में तो हमारा नंबर पार्ट है ही नहीं। आप यहाँ पर समझो, देखो एक चीज लिखता हूं यहाँ पर मैं आपके लिए, वन एक्स, अगर किसी भी वैल्यू में हम वन मल्टीप्लाई करते हैं तो उस वैल्यू में कोई भी डिफरेंस नहीं आता। अगर वन को मैं एक्स में मल्टीप्लाई करूंगा तो ये हमारा एक्स ही रहेगा। इसीलिए जो हमारा ये एक्स है ये क्या है असल में, वन एक्स है। वन एक्स को हम सिर्फ एक्स भी लिख सकते हैं। इसी तरह से जो हमारा एक्स स्क्वायर है ये क्या है, वन एक्स स्क्वायर है। वन को एक्स स्क्वायर में मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये हमारा एक्स स्क्वायर ही रहेगा, कोई भी डिफरेंस नहीं आएगा। किसी भी वैल्यू में अगर हम वन मल्टीप्लाई करते हैं तो उसमें कोई भी डिफरेंस नहीं आता, वो वैल्यू एज इट इज रहती है। इसीलिए एक्स स्क्वायर हमारा एज इट इज रहेगा, एक्स हमारा एज इट इज रहेगा। यहाँ पर हमने पॉलिनोमियल्स के कुछ एग्जाम्पल्स भी ले लिए हैं। अब टर्म्स के अकॉर्डिंग पॉलिनोमियल्स के कुछ टाइप्स होते हैं, उनको भी समझ लेते हैं। यहाँ पर टाइप्स लिखे गए हैं। सबसे पहला है मोनोमियल। मोनोमियल पॉलिनोमियल का एक ऐसा टाइप है जिसमें सिर्फ एक ही टर्म होती है। कोई भी हमारा पॉलिनोमियल, जैसे कि हमारा यहाँ पर हमने एग्जांपल लिया था टू एक्स, इसमें सिर्फ एक ही टर्म है। इस पॉलिनोमियल में अगर एक टर्म है तो इसे हम कहेंगे मोनोमियल। बिल्कुल सिंपल है। इसी तरह से बाइनोमियल है गाइस। बाइनोमियल में क्या होगा, दो टर्म्स हो जाएंगी। एग्जाम्पल हम यहाँ पर लिख देते हैं, जैसे कि हो जाएगा हमारा थ्री एक्स प्लस में हो जाएगा हमारा फाइव, ये हमारा हो जाएगा बाइनोमियल। इसके बाद ट्राइनोमियल्स में क्या होगा, तीन टर्म्स होंगी, सिंपल है। सो यहाँ पर एग्जाम्पल लिख देते हैं उसके लिए, जो भी हमारा आ जाएगा यहाँ पर एक्स स्क्वायर, उसके बाद आ जाएगा हमारा एक्स, उसके बाद आ जाएगा हमारा वन है, ये हो जाएगा। इसमें कितनी टर्म्स हैं, एक ये वाली टर्म है, ये सेकंड वाली टर्म है, ये थर्ड वाली टर्म है। अगर किसी भी पॉलिनोमियल में तीन टर्म्स होती हैं तो उसे कहा जाएगा ट्राइनोमियल्स। मोनोमियल में एक टर्म होगी, बाइनोमियल में दो टर्म होंगी, ट्राइनोमियल में तीन टर्म होंगी। तीन टर्म से ज्यादा किसी पॉलिनोमियल में टर्म्स होती हैं तो उसको पॉलिनोमियल ही कहा जाएगा, उसका कोई स्पेसिफिक नेम नहीं दिया गया है। हमने यहाँ पर इस वाले पेज पर टर्म्स को समझा, पॉलिनोमियल्स को समझा और पॉलिनोमियल्स के कुछ टाइप्स को समझा जिसको हमने क्लासिफाई किया था, बांटा था टर्म्स के अकॉर्डिंग। अब पॉलिनोमियल्स से ही रिलेटेड कुछ और भी पॉइंट्स हैं, उनके लिए मूव करते हैं गाइज नेक्स्ट पेज पर।
पॉलिनोमियल्स में नेक्स्ट कॉन्सेप्ट आता है गाइस डिग्री ऑफ पॉलिनोमियल। ये क्या होता है? सो इसमें दिया है highest power of variable in polynomial. जो भी हमारे पॉलिनोमियल होते हैं उसमें हाईएस्ट पावर, वेरिएबल की हाईएस्ट पावर जो भी होगी उसी को कहा जाएगा डिग्री ऑफ पॉलिनोमियल। एग्जाम्पल लेने से पहले पॉलिनोमियल को ही दोबारा एक बार समझ लेते हैं। वेरिएबल क्या होता है, हो सकता है आप पीछे वाले पेज पर समझकर भूल गए हो तो रिवाइज करा देता हूं। देखो इस तरह से हमारी टर्म होती है 2x, इसमें जो भी हमारा पहला नंबर है उसे कोफिशिएंट कहेंगे और जो भी हमारा कोफिशिएंट के बाद आता है उसे वेरिएबल कहेंगे। जो भी हमारा ये वेरिएबल है इसकी हाईएस्ट पावर जो भी होगी, जो भी पॉलिनोमियल है उसमें वेरिएबल की हाईएस्ट पावर है उसी को डिग्री ऑफ पॉलिनोमियल कहा जाता है। इसमें क्या है, ये हमारा वेरिएबल है, इसकी पावर कितनी है। कभी भी अगर पावर नहीं लिखी गई है वेरिएबल पर, इसका मतलब समझ जाना है कि पावर है 1। जो भी हमारा ये 2x polynomial है इसकी डिग्री कितनी होगी, यहां पर आंसर में लिख सकते हैं हम 1। इसी तरह से कुछ और एग्जाम्पल भी ले लेते हैं। जैसे यहां पर मैं लिखता हूं गाइस 2x की पावर 2 प्लस में यहां पर आ जाएगा x, then plus में आ जाएगा यहां पर 1। इसी तरह से और लिखता हूं, इसका आंसर करेंगे, इस पॉलिनोमियल की डिग्री क्या होती है ये बताएंगे, लेकिन उससे पहले आपके लिए कुछ और पॉलिनोमियल्स लिख देता हूं। जैसे यहां पर आ जाएगा 5x की पावर 3 प्लस में आ जाएगा यहां पर 2x प्लस में आ जाएगा यहाँ पर 2। इसी तरह से यहाँ पर लिख देता हूँ 4x की पावर 7 प्लस में आ जाएगा यहाँ पर 8। जो भी हमारे ये पॉलिनोमियल्स लिखे हैं मैंने, इनकी डिग्री क्या है ये समझना है हमें। देखो इजी समझ जाओगे एग्जाम्पल से बिल्कुल। देखो ये हमारा पॉलिनोमियल है, इसकी डिग्री क्या होगी इनके सामने हमें लिखना है। डिग्री क्या होती है पॉलिनोमियल में वेरिएबल की हाईएस्ट पावर। इसमें वेरिएबल क्या है, यहां पर x है, इसकी पावर कुछ भी नहीं है तो होगी 1, लेकिन डिग्री 1 नहीं होगी क्योंकि हाईएस्ट पावर x की यहां पर नहीं है, हाईएस्ट पावर है यहां पर। X की पावर 2, इस पॉलिनोमियल में x की जो हाईएस्ट पावर है, वेरिएबल की जो हाईएस्ट पावर है वही डिग्री ऑफ पॉलिनोमियल होगा, जो कि यहां पर है पावर 2, तो इसकी डिग्री हो जाएगी 2। इसी तरह से यहां पर इस वाले पॉलिनोमियल में x की पावर 1 यहां पर है, x की पावर 3 यहां पर है, बड़ी पावर कौन सी है वेरिएबल की, वही होगी डिग्री ऑफ पॉलिनोमियल, जो कि यहां पर x की पावर 3 है, तो इस वाले पॉलिनोमियल की डिग्री हो जाएगी 3। इसी तरह से यहां पर हमारा एक पॉलिनोमियल है, इसमें वेरिएबल हमारा क्या है x, और इसकी हाईएस्ट पावर कितनी है 7 है, तो इस वाले पॉलिनोमियल की डिग्री हो जाएगी हमारी 7। इसी तरह से एक दो एग्जाम्पल और लिख देता हूं। Like हमें दिया है यहाँ पर गाइज 3y की पावर 2 प्लस में यहाँ पर आ जाएगा 3y की पावर 8 प्लस में आ जाएगा यहाँ पर टू। इसी तरह से कुछ और पॉलिनोमियल्स लिख देते हैं, थ्री वाई की पावर आ जाएगा यहाँ पर सेवन, उसके बाद प्लस में आ जाएगा यहाँ पर थ्री वाई की पावर टू। अब ये दो पॉलिनोमियल जो मैंने लिखे हैं इनकी हाईएस्ट पावर यानी कि डिग्री ऑफ पॉलिनोमियल क्या है, वेरिएबल क्या है यहाँ पर, x नहीं है, अब वेरिएबल हमारा y है, तो जो भी हमारा वेरिएबल y है उसी के अकॉर्डिंग हम डिग्री फाइंड करेंगे। यहाँ पर देखो y की हाईएस्ट पावर टू है, y की हाईएस्ट पावर एट है, मतलब इस पॉलिनोमियल में y की हाईएस्ट पावर क्या है, यहाँ पर टू है, यहाँ पर एट है, बड़ा क्या है वही हमारी डिग्री ऑफ पॉलिनोमियल होगी यानी कि एट। इसी तरह से इसमें चेक कर लो, यहाँ पर टू है, यहाँ पर सेवन है, हाईएस्ट कहाँ पर है, y की पावर सेवन यहाँ पर है, यानी कि डिग्री ऑफ पॉलिनोमियल इस वाले की हो जाएगी सेवन। सिंपल है, वेरिएबल की हाईएस्ट पावर को कहा जाता है डिग्री ऑफ पॉलिनोमियल, बिल्कुल सिंपल। अब जो भी डिग्री ऑफ पॉलिनोमियल है उसी के अकॉर्डिंग गाइज जो भी हमारे पॉलिनोमियल्स हैं उनको क्लासिफाई किया गया है, उनको तीन पार्ट्स में बांटा गया है। कौन कौन से हैं? सबसे पहला है लीनियर पॉलिनोमियल, उसके बाद है क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल एंड then आता है हमारा क्यूबिक पॉलिनोमियल। लीनियर पॉलिनोमियल कौन से होते हैं? ऐसे पॉलिनोमियल जिसकी हाईएस्ट पावर, जिसकी डिग्री कितनी हो, वन हो। जैसे इसका एग्जाम्पल मैं आपको दे देता हूं, एग्जाम्पल हो जाएगा टू एक्स प्लस में थ्री। यहां पर जो भी हमारा वेरिएबल x है इसकी पावर कितनी है, वन है। हाईएस्ट पावर इस पॉलिनोमियल की वन है, डिग्री ऑफ पॉलिनोमियल इसकी वन है, तो इस, इस पॉलिनोमियल को कहेंगे लीनियर पॉलिनोमियल, बिल्कुल सिंपल। अब क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल की बात करें तो इस पॉलिनोमियल की डिग्री होती है टू, यानी कि एक ऐसा पॉलिनोमियल जिसमें वेरिएबल की हाईएस्ट पावर टू अगर है तो उसे क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल कहेंगे। एग्जाम्पल दे देता हूं, यहां पर आ जाएगा हमारा टू एक्स स्क्वायर लगा देंगे, प्लस में आ जाएगा यहां पर एक्स। ये हमारा देखो ये वेरिएबल x है, इसकी हाईएस्ट पावर यहीं पर है टू है, तो इसे क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल कहेंगे। क्यूबिक पॉलिनोमियल में क्या होगा, जो भी डिग्री है पॉलिनोमियल की वो अगर थ्री होगी तो वो हमारा क्यूबिक पॉलिनोमियल हो जाएगा। जैसे यहाँ पर एग्जाम्पल में लिख देता हूं मैं आपके लिए, कुछ भी लिख सकते हैं एग्जाम्पल में, बस हमें ध्यान रखना है जो भी हमारा वेरिएबल है उसकी पावर थ्री होनी चाहिए। सो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ गाइस, यहाँ पर आ जाएगा हमारा x की पावर थ्री प्लस में आ जाएगा वन। जो भी हमारा ये x यानी कि वेरिएबल है, पावर कितनी है इसकी, थ्री है। इस पूरे पॉलिनोमियल में वेरिएबल की सबसे बड़ी पावर यही है, तो इसे कहेंगे क्यूबिक पॉलिनोमियल। पॉलिनोमियल को हमने पीछे वाले पेज पर टर्म्स के अकॉर्डिंग क्लासिफाई किया था तीन पार्ट्स में। इस वाले पेज पर हमने डिग्री के अकॉर्डिंग जो भी वेरिएबल की पावर होती है उसके अकॉर्डिंग क्लासिफाई किया है लीनियर, क्वाड्रेटिक और क्यूबिक पॉलिनोमियल में। सो सिंपल सिंपल पॉइंट्स यहां पर हमने जो भी पॉलिनोमियल है उससे रिलेटेड समझ लिए हैं। अब कुछ और डिफिकल्ट पॉइंट की तरफ पढ़ते हैं जो उसके जिसके हमें ज्यादा एग्जांपल्स लेने होंगे। सो उसके लिए मूव करते हैं नेक्स्ट पेज पर। चैप्टर में नेक्स्ट कॉन्सेप्ट आता है zeros of polynomial. Zeros of polynomial क्या होता है, किस तरह से फाइंड करना है, दोनों चीजें समझेंगे। लेकिन उससे पहले आपको ये समझना है कि जो भी जीरोस ऑफ पॉलिनोमियल है उसको रूट्स ऑफ पॉलिनोमियल भी कहा जाता है। पॉलिनोमियल के रूट्स की बात की जाए या फिर पॉलिनोमियल के जीरोस की बात की जाए, दोनों चीजें एक ही हैं। अब क्या होते हैं ये जीरोस ऑफ पॉलिनोमियल, तो यहां पर दिया है zeros of a polynomial are those value of variable x which makes the polynomial equal to zero. जो भी पॉलिनोमियल है उसके जीरो क्या होंगे, वेरिएबल x की कोई ऐसी वैल्यू जो पूरे पॉलिनोमियल को जीरो के इक्वल कर दे। वेरिएबल x की वैल्यू होता है जीरोस ऑफ पॉलिनोमियल, जिससे जो हमारा पॉलिनोमियल है वो जीरो के इक्वल हो जाता है। डेफिनेशन से समझ में नहीं आया है तो एग्जाम्पल से इजी आप समझ पाओगे। एग्जाम्पल के लिए यहाँ पर गाइस सबसे पहले हम समझेंगे लीनियर पॉलिनोमियल जो होते हैं उनके जीरोस कैसे फाइंड करने हैं। सो यहाँ पर एग्जाम्पल ले लेता हूं। जो भी हमारा पॉलिनोमियल है वो कुछ इस तरह से लिखा जाता है गाइस। P बनाएंगे, ब्रैकेट यहाँ पर लिखे लगाएंगे, फिर वेरिएबल आएगा हमारा x, यहाँ पर इक्वल का साइन लगा के अब पॉलिनोमियल लिखा जाएगा। लेट्स सपोज हमारा पॉलिनोमियल है टू एक्स प्लस में वन। ये हमने जो पॉलिनोमियल लिखा है ये लीनियर पॉलिनोमियल है। लीनियर पॉलिनोमियल की डिग्री कितनी होती है, वन। यहां पर आप देख सकते हो जो भी हमारा वेरिएबल x है इसकी पावर कितनी है, वन है, जो कि इस पॉलिनोमियल में वेरिएबल की हाईएस्ट पावर है, तो ये लीनियर पॉलिनोमियल हुआ। अब इसके जीरोस कैसे फाइंड करेंगे ये समझना है। जीरोस फाइंड करने में क्या होगा, जो भी वेरिएबल x है उसकी ऐसी वैल्यू जो उस पॉलिनोमियल को जीरो के इक्वल कर दे, यानी कि जो भी हमारा पॉलिनोमियल px है वो जीरो के इक्वल होगा। ठीक है, तो यहां पर लिखेंगे px इक्वल्स टू में हो जाएगा जीरो। अब यहां पर px किसके इक्वल है, देख सकते हो px इक्वल्स टू में है टू एक्स प्लस में वन के, यानी कि इस px की जगह पर हम ये लिख सकते हैं। px की जगह पर आ जाएगा हमारा गाइस टू एक्स प्लस में वन इक्वल टू में रख देंगे जीरो। या फिर बिल्कुल सिंपल बताता हूं आपको, जो भी हमारा पॉलिनोमियल है उसके इक्वल में जीरो रख दो और जो भी वेरिएबल है उसकी वैल्यू फाइंड कर लो। जो भी वेरिएबल x की वैल्यू आएगी उसी को कहेंगे जीरोस ऑफ पॉलिनोमियल या फिर रूट्स ऑफ पॉलिनोमियल, जैसा हम यहां पर अभी करने वाले हैं। यहां पर वेरिएबल हमारा x है, x की वैल्यू ही हमारी जीरोस ऑफ पॉलिनोमियल होगी। सो x की वैल्यू फाइंड करने के लिए x यहां पर एज इट इज रहेगा, इक्वल्स का साइन लगा लेंगे, प्लस का वन है दूसरी तरफ जाएगा तो हो जाएगा माइनस का वन। इसके बाद x के साथ यहाँ पर टू मल्टीप्लाई में है, दूसरी साइड शिफ्ट करेंगे तो ये हो जाएगा डिवाइड में टू। सिंपल है बिल्कुल, माइनस सॉरी प्लस वन दूसरी तरफ गया माइनस वन हो गया, x के साथ टू मल्टीप्लाई है दूसरी तरफ भेज दिया तो डिवाइड में हो गया। जो हमारी ये x की वैल्यू आई है माइनस वन अपॉन में टू, यही होगा हमारा जीरोस ऑफ दिस पोलिनोमियल, इस पोलिनोमियल का जीरो या फिर कह सकते हैं इस पोलिनोमियल का रूट। जीरो का मतलब जीरो नहीं है, जीरो का मतलब है वेरिएबल की वैल्यू, ऐसी वैल्यू जिससे पोलिनोमियल जीरो के इक्वल हो जाए। ये तो हमने फाइंड कैसे करना है ये समझा है। अगर हमें पोलिनोमियल का जीरो दिया गया है तो उसे वेरीफाई किस तरह से करना है ये भी समझ लो। इसी के लिए ले लेते हैं। सपोज कीजिए हमें x की वैल्यू माइनस वन अपॉन में टू दी गई है और हमसे पूछा है कि क्या ये x की वैल्यू इस पोलिनोमियल का जीरो है। कैसे पता करेंगे? तो यहां पर मैं लिख लेता हूं पोलिनोमियल को, जो भी हमारा ये है p x equals to में टू एक्स प्लस में वन। अब इसमें जहां जहां पर भी x है, x की वैल्यू सपोज कर लीजिए हमें यहां पर ये गिवन है, x की वैल्यू जहां जहां पर भी x आता है इस पोलिनोमियल में, यहां पर भी यहां पर भी सभी जगह पर वैल्यू पुट कर देंगे जो हमें गिवन होगी। माइनस वन अपॉन टू है हमारे इस वाले केस में, तो यहां पर माइनस वन अपॉन में टू पुट कर देंगे। टू यहां पर आ जाएगा, x की जगह पर आ जाएगा हमारा माइनस वन अपॉन में टू जहां पर भी है, उसके बाद प्लस का वन एज इट इज. यहां पर आप देख सकते हो डिनोमिनेटर में टू है, ऊपर टू है, यानी कि टू से टू हमारा कैंसिल हो जाएगा। इसके बाद बचेगा क्या, माइनस वन प्लस वन, यहां पर लिख लेते हैं माइनस वन बचा प्लस वन बचा। इनको सही तरह से अरेंज करते हैं। सही तरह से अरेंज करने का मतलब होगा प्लस वाला वन पहले लिखना, माइनस वाली वैल्यू बाद में लिखना। ये प्लस वाला वन है, इसको लिखेंगे यहां पर वन, देन इसके बाद ये वाला माइनस वन है, इसको लिखा जाएगा वन में से वन को माइनस करेंगे तो हो जाएगा जीरो। क्या समझे यहां से, जो भी हमारा पोलिनोमियल का जीरो होता है वो पोलिनोमियल को जीरो के इक्वल कर देता है। देखो हमने इस वैल्यू को x की जगह पर पुट किया तो पोलिनोमियल की वैल्यू क्या हो गई, जीरो हमें मिल जाती है। सो, कोई भी पोलिनोमियल दिया गया है, लीनियर पोलिनोमियल दिया गया है, उसके जीरो कैसे फाइंड करने हैं ये हमने यहाँ पर समझ लिया, और वेरीफाई कर, कैसे करना है कि पोलिनोमियल का जीरो है या नहीं। जो भी वेरिएबल है उसकी जगह पे उसकी वैल्यू पुट करेंगे। अगर हमारा आंसर सोल्व करने पर जीरो आता है तो वो पोलिनोमियल का जीरो होगा। अगर जीरो के अलावा हमारा कोई भी आंसर आ जाए तो वो पोलिनोमियल का जीरो नहीं होगा, रूट नहीं होगा। ये दो सिंपल चीजें हमने यहां से समझ ली हैं। लीनियर पोलिनोमियल जिसकी डिग्री वन होती है उसके लिए हमने समझ लिया है किस तरह से पोलिनोमियल के जीरोज फाइंड करने हैं, किस तरह से उसको वेरीफाई करना है। अब क्वाड्रेटिक पोलिनोमियल के लिए थोड़ी सी हमें डिफरेंट अप्रोच रखनी होती है, वो कैसे करेंगे इसको समझने के लिए चलते हैं नेक्स्ट पेज पर। लीनियर पोलिनोमियल के जो जीरोस होते हैं उनको कैसे फाइंड करना है, उनको किस तरह से वेरीफाई करना है, दोनों चीजें हमने पीछे वाले पेज पर समझ ली थी। अब बारी आती है क्वाड्रेटिक पोलिनोमियल के जो जीरोस होते हैं उनको किस तरह से फाइंड करना है। सो यहां पर है जीरोस ऑफ क्वाड्रेटिक पोलिनोमियल। जब भी क्वाड्रेटिक पोलिनोमियल के जीरोस फाइंड करेंगे तो इसका एक मेथड होता है। मेथड का नाम होता है फैक्टराइजेशन ऑफ Polynomials. सपोज कीजिए यहाँ पर हमें ये क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल दिया गया है, इसके हम फैक्टर करेंगे। फैक्टर करने में क्या होगा, जो भी इसकी मिडल टर्म है जिसके साथ x दिया हो, वेरिएबल की सिंगल पावर हो, यहाँ पर वेरिएबल x है, इसकी पावर कितनी है, वन है, इस वाली टर्म को स्प्लिट किया जाएगा, इस वाली टर्म को बांटा जाएगा दो पार्ट्स में। कैसे करना है, इसको अप्रोच कैसे करना है ये समझ लो। थोड़ा सा डिफिकल्ट अभी आपको लगेगा, लेकिन इससे रिलेटेड आप जितने ज्यादा क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करोगे आपके लिए ये इजी होता चला जाएगा। सो इसको किस तरह से सोल्व करना है ये समझो। देखो सबसे पहले तो हमने इसको स्टैंडर्ड फॉर्म में लिख लेना है। स्टैंडर्ड फॉर्म क्या होती है, जो भी वेरिएबल है सबसे बड़ी पावर वाला वेरिएबल सबसे पहले आएगा, उसके बाद उससे कम पावर वाला, उसके बाद कांस्टेंट वैल्यू जिसके साथ वेरिएबल दिया ही नहीं होता है। यहाँ पर x की पावर टू है, हमने सबसे पहले लिखा, x की पावर वन है इसके बाद लिख दिया, और कांस्टेंट वाला सबसे लास्ट में लिख दिया। अब इसके जीरोज फाइंड करने के लिए इक्वल टू में हमें जीरो भी करना होगा, क्योंकि जीरोज फाइंड करने पर क्या होता है, पॉलिनोमियल जीरो के इक्वल हो जाता है। अब इसको सोल्व कैसे करना है, जीरोज फाइंड कैसे करने हैं, मिडल टर्म को स्प्लिट कैसे करना है। सबसे पहले वाली टर्म जो है हमारी सिक्स एक्स की पावर टू एज it is आएगी। अब क्या करेंगे, जो भी हमारी फर्स्ट टर्म है और लास्ट टर्म है इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दिया जाएगा। हमारे पास सिक्स एक्स का स्क्वायर है, इसमें मल्टीप्लाई कर देंगे। चलो जो भी हमारी वैल्यूज है ना उनको मल्टीप्लाई करना है, तो यहाँ पर लास्ट वाली टर्म फाइव है, यहाँ पर मैं फाइव लिखूंगा। सिक्स एक्स स्क्वायर को फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे, सिक्स फाइव ये हो जाएगा हमारा thirty x square as it is रहेगा। यहाँ पर जो हमारा ये नंबर है ना इसके हमें फैक्टर्स करने होंगे। सो यहाँ पर मैं लिखता हूँ थर्टी, इसके फैक्टर करेंगे, टू से करेंगे तो आएगा गाइज फिफ्टीन, उसके बाद फिर से यहाँ पर करेंगे थ्री से तो आ जाएगा हमारा फाइव, यहाँ पर फाइव से करेंगे तो आ जाएगा हमारा वन। इस तरह से जो भी हमारा नंबर आया है फर्स्ट और लास्ट टर्म को मल्टीप्लाई करने से उसके फैक्टर्स कर लेने हैं। अब जो भी हमें ये फैक्टर मिले हैं इनको इस तरह से अरेंज करना है दो फैक्टर्स में, जिनको ऐड करने पर या सब्ट्रैक्ट करने पर हमारे मिडल टर्म वाला नंबर मिल जाए। देखो यहां पर क्या कर लेंगे, टू हमारा ये एज it is ले लेंगे, उसके बाद थ्री को फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे, थ्री फाइव हो जाएगा हमारा फिफ्टीन। हमें दो ये नंबर मिल गए हैं, हमें इनको सेवनटीन बनाना है। कैसे बनाएंगे, फिफ्टीन प्लस में टू, यहां पर इस तरह से हम लिख सकते हैं फिफ्टीन प्लस में टू, तो फिफ्टीन और टू को ऐड करने पर हमारा सेवनटीन बन जाएगा। इस तरह से हमें इनको अरेंज करना है, फैक्टर्स को ऐसे दो नंबर्स में कन्वर्ट करना है जिनको ऐड या सब्ट्रैक्ट करने पर हमें मिडल टर्म वाला नंबर मिल जाए। अब जो भी सेवनटीन है इसको हम कैसे लिखेंगे, फिफ्टीन प्लस टू में लिख सकते हैं ना, तो यहां पर मैं लिख देता हूं सेवनटीन हो जाएगा हमारा यहां पर फिफ्टीन एक्स जो है ना इनके साथ में लिखा जाएगा। यहाँ पर x आ जाएगा 15 के साथ में भी 15x प्लस में 2x। उसके बाद हमने क्या किया, मिडल टर्म को दो पार्ट में स्प्लिट कर दिया। 17x है, इसको हमने लिख दिया 15x प्लस में 2x, दोनों को ऐड करने पर हमें यही वैल्यू हमारी मिल जाएगी। मिडल टर्म को स्प्लिट करने के बाद लास्ट वाली टर्म प्लस का 5 हमारा एज इट इज आ जाएगा और इक्वल टू में 0 भी लिख देंगे। अब जो भी मिडल टर्म हमने स्प्लिट की है इससे नेक्स्ट स्टेप क्या होगा, देखो गाइज शुरू वाले जो हमारी दो टर्म हैं इनमें से कॉमन लेंगे जो कुछ भी हमें कॉमन मिलता है। क्या कॉमन मिलता है ये समझो। देखो x यहां पर भी आता है, यहां पर भी आता है, तो सबसे पहले x यहां पर कॉमन ले लेंगे। उसके बाद सिक्स के सॉरी थ्री के टेबल में सिक्स भी आता है, थ्री के टेबल में फिफ्टीन भी आता है, यानी कि यहां पर थ्री भी कॉमन लिया जा सकता है। थ्री एक्स इन दोनों टर्म्स में से कॉमन लेने के बाद बचेगा क्या, सबसे पहले एक्स स्क्वायर है, x हमने बाहर लिखा है तो यहाँ पर x बचेगा। इसके अलावा थ्री के टेबल में सिक्स कब आता है, टू टाइम्स पर, यानी कि यहाँ पर टू बचेगा। उसके बाद थ्री के टेबल में x ये वाला हम कॉमन ले चुके हैं, थ्री के टेबल में फिफ्टीन कब आता है, फाइव टाइम्स पर, तो यहाँ पर प्लस का फाइव आ जाएगा। इसके बाद यहाँ पर हमने क्या किया, सिक्स एक्स स्क्वायर और प्लस फिफ्टीन एक्स में से थ्री एक्स कॉमन ले लिया तो हमें ये वैल्यू मिली। अब हम जो नेक्स्ट वाली टर्म है इनमें से भी कॉमन लेना होगा कुछ इस तरह से कि नेक्स्ट वाला जो ब्रैकेट बनेगा हमारा उसमें भी हमें टू एक्स प्लस में फाइव मिले, लेकिन टू एक्स प्लस में फाइव तो ऑलरेडी यहां पर है, इसमें से क्या कॉमन लिया जा सकता है, यहां पर प्लस का साइन लगाएंगे, वन लिखेंगे। नेक्स्ट वाले ब्रैकेट में से हमने क्या किया, इन दोनों टर्म्स में से हमने क्या किया, वन कॉमन ले लिया। जब भी किसी वैल्यू में से वन कॉमन लेते हैं तो उन वैल्यूज में कोई भी चेंज नहीं आता है, वो एज इट इज रहती है, यानी कि इस वाले ब्रैकेट में हमारा टू एक्स प्लस में फाइव आ जाएगा और इक्वल्स टू में जीरो कर देंगे। सिंपल स्टेप है बिल्कुल। स्टार्टिंग वाली दो टर्म में जो भी कॉमन आता है वो कॉमन ले लेना है, उसके बाद नेक्स्ट वाली जो दो टर्म हमारी है उनमें से भी जो कॉमन आता है वो ले लेना है। टू एक्स प्लस फाइव में कुछ भी कॉमन नहीं हमें मिलता है तो वन कॉमन लिया जा सकता है किसी भी टर्म से। अब क्या करेंगे, जो भी हमारा ब्रैकेट के अंदर वाली वैल्यूज हैं इनको कॉमन लिया जाएगा। कॉमन लेंगे तो थ्री एक्स और प्लस वन इनको इकट्ठा लिख दिया जाएगा। यहां पर मैं लिखता हूं थ्री एक्स प्लस में वन, इसको ब्रैकेट के अंदर डाल देंगे, और जो हमारा इस वाले ब्रैकेट के अंदर टू एक्स प्लस फाइव है, यहां पर भी टू एक्स प्लस फाइव है, इनको कॉमन लिया जाएगा, यानी कि ये एक ही ब्रैकेट के अंदर आ जाएंगे। टू एक्स प्लस में फाइव एक ही बार लिखा जाएगा। इनको कॉमन लेने का मतलब क्या है, एक बार ही इनको लिखा जाएगा। अब इक्वल्स टू में जीरो हमारा एज इट इज. यहाँ पर हमें दो वैल्यूज मिलती हैं दोनों ब्रैकेट्स के अंदर, तो यहां से हम क्या करेंगे, x की वैल्यू फाइंड करेंगे। दो वैल्यूज मिलेंगी हमें, एक वैल्यू x की यहां से मिलेगी, एक वैल्यू x की यहां से मिलेगी। सो फर्स्ट वाले से थ्री एक्स प्लस में वन ब्रैकेट हटाने पर इक्वल्स टू जीरो आ जाएगा, कोमा लगाएंगे, उसके बाद टू एक्स प्लस में फाइव इक्वल्स टू में यहाँ पर भी जीरो आ जाएगा। जो भी ब्रैकेट्स के अंदर वैल्यूज हैं उनके इक्वल्स टू में जीरो रखेंगे। अब यहाँ से x की वैल्यू फाइंड करेंगे। x की वैल्यू क्या होगी, इस वाली कंडीशन में प्लस वन है, दूसरी तरफ भेजेंगे तो हो जाएगा गाइज माइनस का वन। देन डिनोमिनेटर में x के साथ थ्री यहाँ पर मल्टीप्लाई है, दूसरी साइड भेजेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा हमारा ये डिवाइड में। x की हमें एक वैल्यू मिलती है minus one upon three. X की सेकेंड वैल्यू क्या होगी, यहां से हमें मिलेगी। तो यहां पर हमारा x as it is equals to में प्लस का फाइव है, दूसरी तरफ भेज देंगे तो हो जाएगा हमारा माइनस का फाइव है। डिनोमिनेटर में x के साथ यहाँ पर टू मल्टीप्लाई में है, दूसरी साइड शिफ्ट करेंगे तो आ जाएगा डिवाइड में। X की हमें दो वैल्यू मिलती हैं। दो वैल्यू क्यों मिली? क्योंकि यहाँ पर क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल की डिग्री टू होती है, जितनी डिग्री होगी उतनी ही हमें वैल्यूज मिलेंगी वेरिएबल की। लीनियर में क्या था, सिर्फ x की एक ही वैल्यू मिलती थी, वेरिएबल की एक ही वैल्यू मिलती थी क्योंकि डिग्री वन होती थी। क्वाड्रेटिक में डिग्री टू है तो x की हमें दो अलग अलग वैल्यूज मिलेंगी। अलग अलग भी मिल सकती हैं, सेम भी मिल सकते हैं, लेकिन हमेशा दो वैल्यू मिलेंगी, एक यहां पर मिली है, एक यहां पर मिली है। जो भी हमारी ये x की वैल्यू है minus one upon three minus five upon two, इन्हीं को कहा जाएगा जीरोज ऑफ पॉलिनोमियल। जो भी हमारा ये पॉलिनोमियल है इसके दो जीरोज आएंगे, minus one upon three minus five upon three. इसको हमने फाइंड किया फैक्टराइज करके, जो भी हमारा पॉलिनोमियल है इसको मिडल टर्म को स्प्लिट करने का वाला मेथड है ये। सो, जो भी हमारा क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है उसके जीरोज किस तरह से फाइंड करना है ये हमने समझ लिया है। अब जो भी ये जीरोज आए हैं इनको वेरीफाई कैसे करेंगे कि ये इस पॉलिनोमियल के जीरोज हैं या नहीं। वेरीफाई करना बिल्कुल सिंपल है गाइस। यहाँ पर करते हैं वेरीफाई, इसे रब करता हूं यहाँ से मैं। वेरीफाई करने के लिए जो भी हमारा पॉलिनोमियल है उसको लिखेंगे, यहाँ पर लिखते हैं पॉलिनोमियल है हमारा सिक्स एक्स स्क्वायर प्लस में सेवनटीन एक्स प्लस में फाइव। अब क्या होगा, वेरिएबल जो हमारा x है उसकी वैल्यू हमारी माइनस वन अपॉन थ्री है। जहां पर भी इस पॉलिनोमियल में x है उसकी जगह पर ये वाली वैल्यू पुट कर देंगे। पहले ये वाली वैल्यू वेरीफाई करेंगे, ये आप खुद से कर लेना। वेरिएबल x की जगह पर आपको वैल्यू पुट करनी है। सो यहां पर आ जाएगा हमारा सिक्स, x की जगह पर माइनस वन अपॉन में थ्री, x का स्क्वायर है तो इसकी वैल्यू का भी स्क्वायर हो जाएगा। इसके बाद प्लस का यहाँ पर आ जाएगा गाइस सेवनटीन, x की जगह पर आ जाएगा हमारा माइनस वन अपॉन में थ्री, देन प्लस का फाइव आ जाएगा। ये वैल्यू पुट करने के बाद अगर हमारा पॉलिनोमियल जीरो के इक्वल हो जाता है तो बिल्कुल ये जीरोज ऑफ पॉलिनोमियल होगा इसका।
चेक कर लेते हैं सोल्व करके। यहाँ पर हमारा सिक्स एज it is आएगा। उसके बाद यहाँ पर देखो माइनस वन का स्क्वायर, माइनस वन का स्क्वायर वन होता है। डिनोमिनेटर में यहाँ पर है गाइज थ्री, थ्री का स्क्वायर करेंगे तो थ्री थ्री जा होता है नाइन। इसके बाद यहाँ पर देखो सेवनटीन को माइनस वन से मल्टीप्लाई करना है, प्लस माइनस यहाँ पर साइन आएगा माइनस का, सेवनटीन को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा वन सेवनटीन ही रहेगा। डिनोमिनेटर में थ्री एज इट इज, इसके बाद प्लस का फाइव एज इट इज है। यहाँ पर थ्री के टेबल में नाइन भी आता है, सिक्स भी आता है, थ्री थ्री जा हो जाएगा नाइन एंड थ्री टू जा हो जाएगा सिक्स। टू को वन से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये आ जाएगा हमारा टू, डिनोमिनेटर में थ्री एज इट इज, इसके बाद माइनस का सेवनटीन अपॉन में three and plus five as it is. अब इसको आगे सोल्व करने के लिए जो भी हमारे two upon three, seventeen upon three fraction है, इनका एलसीएम हमें लेना होगा। हमें फाइव के डिनोमिनेटर में भी अगर थ्री मिल जाए तो हमारी ये इक्वेशन इजी सोल्व हो जाएगी। फाइव के डिनोमिनेटर में थ्री लगाने के लिए क्या करेंगे, फाइव में ऊपर भी थ्री से मल्टीप्लाई कर देंगे, नीचे भी थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे, हमारी वैल्यू में कोई चेंज नहीं आएगा, लेकिन डिनोमिनेटर में हमें थ्री मिल जाएगा। जो भी हमारी ये इक्वेशन है इसको आगे यहाँ पर सोल्व करते हैं। यहाँ पर देखो गाइज, सभी के डिनोमिनेटर में हमें थ्री मिल जाता है तो एलसीएम हमारा थ्री आ जाएगा। थ्री के ऊपर हमारी वैल्यूज जो है वो सेम रहेंगी, ये हमारा टू आ जाएगा, माइनस में सेवनटीन आ जाएगा। इसके बाद फाइव को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा फिफ्टीन। अब यहाँ पर आप देख सकते हो, ध्यान से देखो, टू प्लस का है, फिफ्टीन प्लस का है, टू प्लस में फिफ्टीन ये हो जाएगा गाइज हमारा सेवनटीन, माइनस का सेवनटीन एज इट इज, ये वाला माइनस का सेवनटीन यहाँ पर एज इट इज आ जाएगा। ये वाला सेवनटीन कहाँ से आया है, टू और फिफ्टीन को ऐड करने पर, और डिनोमिनेटर में थ्री हमारा एज इट इज आ जाएगा। अब सेवनटीन में से सेवनटीन को माइनस करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा जीरो, डिनोमिनेटर में three as it is, zero upon three हमेशा जीरो के ही इक्वल होता है। तो ये वाला polynomial minus one upon three variable की जगह पुट करने पर हमारा जीरो के इक्वल हो गया है। इट मीन्स क्या होगा, माइनस वन अपॉन थ्री इस वाले पॉलिनोमियल का जीरोज होगा, क्योंकि इसको पुट करने पर वेरिएबल की जगह पर पॉलिनोमियल जीरो के इक्वल हो जाता है। जो भी क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है उसके जीरोज या फिर कह सकते हैं उनके रूट्स कैसे फाइंड करने हैं ये मैंने आपको बता दिया है, और उनको वेरीफाई कैसे करना है कि वो उस क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल के जीरोज हैं या नहीं ये भी मैंने आपको बता दिया है। तो जो भी जीरोज ऑफ पॉलिनोमियल हैं ये वाला कॉन्सेप्ट हो जाता है हमारा ओवर, क्योंकि क्यूबिक पॉलिनोमियल के जीरोज फाइंड करना Class 9th में नहीं आएगा, क्लास टेंथ में इसको सीखेंगे। तो ये वाला जीरोज ऑफ पॉलिनोमियल वाला कॉन्सेप्ट हो जाता है ओवर। इससे रिलेटेड एक छोटा सा कॉन्सेप्ट और है, जीरोज ऑफ पॉलिनोमियल से नहीं, वैल्यूज ऑफ पॉलिनोमियल फाइंड करना कैसे फाइंड करेंगे इसको समझने के लिए मूव करते हैं नेक्स्ट पेज पर।
जीरोस ऑफ पॉलिनोमियल समझने के बाद अब एक इजी सा कॉन्सेप्ट और समझना है हमें, वैल्यूज ऑफ पॉलिनोमियल्स। पॉलिनोमियल्स की वैल्यूज कैसे फाइंड करनी है। सपोज कीजिए हमारे पास ये पॉलिनोमियल है, इसकी वैल्यू फाइंड करनी है हमें x इक्वल्स टू 2 के लिए। जो वेरिएबल x है उसकी वैल्यू हमें गिवन है, तो इस पॉलिनोमियल की वैल्यू क्या होगी इसी एग्जांपल से समझ लेते हैं। बहुत सिंपल कॉन्सेप्ट है। सो यहां पर क्या करना होगा, देखो सिंपल है। पॉलिनोमियल जो भी हमारा दिया गया है इसमें वेरिएबल की वैल्यू तो दी गई है, तो वेरिएबल x की जगह पर जो भी इसकी वैल्यू है वो पुट कर देनी है जहां जहां पर भी x इसमें आता है। यहां पर x आया है 2 रख देंगे, यहां पर x आया है इसकी वैल्यू जो भी दी गई हो 2 दी गई है तो 2 दे रख देंगे। अगर और कोई वैल्यू दी गई है, सपोज कीजिए 0 दी गई है तो 0 रख देंगे, माइनस वन दी गई है तो माइनस वन रख देंगे, अगर 8 दी गई है तो 8 रख देंगे। यहां पर जो भी लिखा होगा वही x की जगह पर पुट कर देंगे, सोल्व कर लेंगे, पॉलिनोमियल की वैल्यू हमें मिल जाएगी। करके दिखाता हूं आपको। यहां पर हमारा 5 एज इट इज आएगा, 5 के बाद x है, x की जगह पर 2 रखेंगे, माइनस का साइन एज इट इज, 4 भी एज इट इज, x का स्क्वायर है, x की जगह पर 2 आ गया, x का अगर स्क्वायर है तो इसकी वैल्यू जो हमने पुट की है इसका भी स्क्वायर हो जाएगा। सो यहां पर लगाते हैं स्क्वायर, उसके बाद प्लस का 3 हमारा एज इट इज आ जाएगा। अब इसे सोल्व कर लेंगे, जहां जहां पर भी x था, यहां पर x था 2 रख दिया, यहां पर x था हमने 2 रख दिया, जहां पर भी वेरिएबल है x उसकी वैल्यू हमें रख देनी है जो भी हमें गिवन होगी क्वेश्चन में। अब इसे सोल्व करेंगे, 5 को 2 से मल्टीप्लाई करेंगे, ये हो जाएगा हमारा 10, उसके बाद माइनस का साइन माइनस का 4 एज इट इज आ जाएगा, 2 का स्क्वायर 2 को 2 से मल्टीप्लाई करेंगे, ये हो जाएगा हमारा गाइज ब्रैकेट के अंदर 4, देन प्लस का 3 हमारा एज इट इज। अब इससे नेक्स्ट स्टेप में ये वाला 10 हमारा एज इट इज आएगा, माइनस का साइन भी लगा देंगे, 4 को 4 से मल्टीप्लाई करेंगे, ये हो जाएगा 16, देन प्लस का 3 हमारा एज इट इज। जो प्लस वाली वैल्यूज हैं उनको ऐड कर लेते हैं, कौन कौन सी हैं, 10 प्लस का है, 3 प्लस का है, दोनों को ऐड करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा गाइज 13, माइनस का 16 एज इट इज। 13 में से 16 को माइनस करेंगे, छोटी वैल्यू में से बड़ी वैल्यू को माइनस करते हैं तो हमें आंसर किस में मिलेगा, माइनस में। अब निकालना कैसे है, इनका डिफरेंस देख लेंगे, 13 और 16 का डिफरेंस कितना होता है, 3, वही यहां पर हम लिख देंगे। ये हो जाएगा हमारा इस पॉलिनोमियल की वैल्यू x इक्वल्स टू 2 के लिए। सिंपल है ना कितना, जो भी पॉलिनोमियल है उसमें x की जगह पर जो भी x की वैल्यू गिवन होगी उसको पुट कर देना है, सोल्व कर लेना है, तो पॉलिनोमियल की जो भी वैल्यू है आपको पता चल जाएगी। ये सिंपल सा कॉन्सेप्ट हमारा हो जाता है कंप्लीट। अब एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट के लिए मूव करते हैं नेक्स्ट पेज पर।
जब एक पॉलिनोमियल को दूसरे पॉलिनोमियल से डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर में हमें क्या मिलेगा, ये हमें समझना है। इस वाले कॉन्सेप्ट रिमाइंडर थ्योरम में काफी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है ये। यहाँ पर अभी तक आपने सीखा होगा पीछे वाली क्लासेस में डिविडेंड इक्वल टू में डिवीजर मल्टीप्लाई में क्वोशंट प्लस में रिमाइंडर। ये सिंपल सा कॉन्सेप्ट आपको पहले से पता होना चाहिए, क्योंकि आज से पहले वाली क्लासेस में आपने ये कॉन्सेप्ट सीखा होगा जब डिवीजन करते थे नंबर्स का। पॉलिनोमियल्स का डिवीजन कैसे करना है, सिंपल बिल्कुल मेथड होता है। डिविडेंड यहाँ पर आता है, डिवाइजर से उसे डिवाइड करते हैं तो ऊपर हमें क्वोशंट मिलता है एंड कैलकुलेशन के बाद हमें रिमाइंडर मिलता है। लेट्स सपोज जो भी हमारा ये पी एक्स पॉलिनोमियल है थ्री एक्स स्क्वायर प्लस में एक्स माइनस वन, ये हमारा होगा गाइज डिविडेंड। लिखते हैं इसे यहाँ पर, ये हमारा आ जाएगा guys three x square plus में एक्स, देन आ जाएगा माइनस में वन। अगर इस पॉलिनोमियल को हमें जी एक्स यानी कि इस वाले पॉलिनोमियल एक्स प्लस वन से डिवाइड करना है तो रिमाइंडर क्या मिलेगा, पहले डिवीजन करके देख लेते हैं, उसके बाद रिमाइंडर थ्योरम से शॉर्टकट में हम रिमाइंडर पता लगा सकते हैं। डिवीजन करना भी आपको आना चाहिए, इसीलिए डिवाइजर की जगह यहां पर मैं लिख देता हूं, इस पॉलिनोमियल को हम डिवाइड करेंगे एक्स प्लस वन से। जब हम डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर क्या मिलेगा, ये इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है हमारा। रिमाइंडर फाइंड करने वाले क्वेश्चन से आएंगे। तो x प्लस वन से three x square plus x minus one को हमें डिवाइड करना है। कैसे करेंगे, देखो सिंपल है, यहां पर x है, यहां पर थ्री एक्स स्क्वायर है। हमें इस x को थ्री एक्स स्क्वायर बनाना है तो किससे मल्टीप्लाई करना होगा, इस x को हम मल्टीप्लाई करेंगे किससे, सबसे पहले तो थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे, थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे x को तो ये हो जाएगा थ्री एक्स, लेकिन अभी भी एक्स स्क्वायर नहीं हुआ है। अगर हम इसको थ्री एक्स से मल्टीप्लाई करें, देखो x से x मल्टीप्लाई होगा एक्स स्क्वायर हो जाएगा, और थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री एक्स स्क्वायर हो जाएगा। सो यहां पर जो भी हमारा ये x प्लस वन है इसको थ्री एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे, थ्री एक्स को पहले x से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा थ्री एक्स का स्क्वायर। उसके बाद थ्री एक्स को वन से मल्टीप्लाई करेंगे, किसी भी वैल्यू को वन से मल्टीप्लाई करते हैं तो उस वैल्यू में कोई भी चेंज नहीं आता है, यानी कि थ्री एक्स को वन से मल्टीप्लाई करने पर थ्री एक्स ही ये रहेगा। अब यहां पर देखो क्या हुआ है, जो भी हमारा ये थ्री एक्स स्क्वायर है, नीचे भी थ्री एक्स स्क्वायर है, बिल्कुल सेम वैल्यू हो गई है। ऊपर वाली वैल्यू में से नीचे वाली वैल्यू को माइनस किया जाता है, माइनस करने पर क्या बचेगा, जीरो। जीरो लिखने की बजाय हम इनको डायरेक्ट इस तरह से कैंसिल कर सकते हैं। इस तरह से हमें एक लाइन लगा देनी है, इट मींस ये वैल्यूज हमारी कैंसिल हो गई हैं। अब यहाँ पर ऊपर x है, नीचे थ्री एक्स है, x में से थ्री एक्स को माइनस करेंगे, एक साइड में लिख के इस तरह से करके देख सकते हैं, x में से थ्री एक्स को माइनस करेंगे, छोटी वैल्यू है उसमें से बड़ी वैल्यू को माइनस करेंगे तो सबसे पहले माइनस में आंसर आएगा। अब थ्री एक्स और x का डिफरेंस कितना है, दो एक्स का डिफरेंस है तो यहाँ पर दो एक्स हमारा आ जाएगा। यहाँ पर क्या होगा गाइस, जो भी हमारा देखो प्लस प्लस ये साइन आएगा यहाँ पर माइनस का, यहाँ पर इनको सोल्व करने पर आएगा हमारा माइनस में टू एक्स। इसके बाद जो हमारा ये माइनस वन है इसको नीचे लेकर यहाँ पर आ जाएंगे, यहाँ पर आ जाएगा हमारा माइनस में वन। अब जो भी हमारा x प्लस वन है इसको क्या करना होगा, हमें माइनस टू एक्स बनाना होगा इस वाले x को। कैसे बनाएंगे, सबसे पहले माइनस करना होगा तो माइनस का साइन यहाँ पर आना चाहिए, माइनस एक्स होना चाहिए ये। उसके बाद टू से मल्टीप्लाई करना होगा तो माइनस में टू एक्स बन जाएगा। यहाँ पर टू से मल्टीप्लाई करेंगे x प्लस वन को, टू से सॉरी माइनस टू से, माइनस टू से x को मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा माइनस में टू एक्स। इसके बाद माइनस टू को वन से मल्टीप्लाई करेंगे, वन प्लस का है टू माइनस का है, प्लस माइनस यहां पर आएगा गाइज साइन माइनस का। उसके बाद टू को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा टू वन जा टू। अब यहां पर देखो minus two x minus two x, ऊपर और नीचे दोनों वैल्यू सेम हो गई हैं तो इनको हम कैंसिल कर सकते हैं या फिर इनको सोल्व करने पर हमें जीरो मिलेगा। इसके बाद minus one minus two minus minus ये हो जाएगा यहाँ पर साइन गाइज प्लस का। अब यहाँ पर क्या होगा, इसको एक साइड में सोल्व करके देख सकते हैं जैसे हमने यहाँ पर किया था। हमें क्या करना है गाइज, माइनस वन में से माइनस करना है किसको, माइनस टू को, समझे। एक साइन यहां भी होता है ना, हमने माइनस वन में से इस वाली वैल्यू माइनस टू को माइनस करना है। It means minus minus plus, यहां पर ये साइन मैंने पहले से लगा दिया है। टू यहां पर हमारा प्लस का हो जाएगा क्योंकि एक माइनस का साइन यहां पर है, एक माइनस का साइन यहां पर है, माइनस माइनस यहां पर मैंने साइन आपके लिए लगा दिया है, प्लस होगा। सो टू यहां पर हो जाएगा हमारा प्लस का, तो हमने पहले लिख लिया। उसके बाद माइनस वन है जो हमारा, ये लिखेंगे, टू में से वन को माइनस करेंगे तो हमें मिलेगा वन है। हमने क्या किया, एक पोलिनोमियल को दूसरे पोलिनोमियल से डिवाइड किया। इस वाले polynomial three x square plus x minus one को हमने एक्स प्लस वन से डिवाइड किया तो रिमाइंडर में हमें वन मिला। डिवाइड कैसे करना है ये समझ में आपको आ गया होगा। अब बिना ये डिवीजन किए क्या हम रिमाइंडर फाइंड कर सकते हैं? बिल्कुल किया जा सकता है रिमाइंडर थ्योरम का यूज करके। अब रिमाइंडर थ्योरम में कैसे हम रिमाइंडर फाइंड करेंगे ये समझ लो गाइज, यही काफी मस्त चीज होने वाली है आपके लिए। बिल्कुल शॉर्ट तरीका आपको बताऊंगा। देखो, जिससे हमें डिवाइड करना है, यानी कि जो भी हमारा डिवाइजर होगा ना, ये हमारा डिवाइजर है जिससे हम डिवाइड करते हैं। डिवाइजर से क्या करेंगे, x की वैल्यू फाइंड कर लेंगे। सो यहां पर मैं लिखता हूं x प्लस में वन, इसके इक्वल टू में रखेंगे हम जीरो। यहां से अब x की वैल्यू फाइंड कर लेंगे। x की वैल्यू फाइंड करने के लिए x हमारा एज इट इज, x के अलावा जो भी वैल्यूज हैं सबको दूसरी साइड में भेज दो। ये प्लस का वन है, दूसरी साइड में जाएगा तो हो जाएगा माइनस में वन। हमने क्या किया, जो भी डिवाइजर था जिससे हम डिवाइड करते हैं वहां से x की वेरिएबल की वैल्यू हमने फाइंड कर ली। अब जो भी ये वेरिएबल की वैल्यू फाइंड की है इसको पॉलिनोमियल, जो डिविडेंड वाला पॉलिनोमियल है उसमें पुट कर देंगे x की जगह पर। सो यहां पर इस पॉलिनोमियल को मैं लिखता हूं जो है हमारा px इक्वल्स टू में यहां पर आ जाएगा थ्री एक्स स्क्वायर प्लस में x माइनस में वन। ये वाली जो वैल्यू है x की वैल्यू माइनस वन है, इसको x की जगह पर इस वाले पॉलिनोमियल में ये x है इसकी जगह पर पुट करेंगे, ये x है इसकी जगह पर भी पुट कर देंगे, तो रिमाइंडर हमें मिल जाएगा सोल्व करने पर। सो x की जगह पर p हमारा एज इट इज, x की जगह पर माइनस वन इक्वल्स टू में थ्री हमारा एज इट इज, x की जगह पर माइनस वन, x का स्क्वायर है, इस x का स्क्वायर है तो इसकी वैल्यू का भी यहाँ पर स्क्वायर होगा। इसके बाद प्लस का sign as it is, x की जगह पर माइनस वन और x के बाद जो ये माइनस वन है ये एज इट इज यहाँ पर हमारा आ जाएगा। अब इसे सोल्व कर लेंगे वैल्यू पुट करने के बाद, तो हमें रिमाइंडर हमें मिल जाएगा। हमने यहाँ पर डिवाइड किया था तो रिमाइंडर कितना मिला, वन मिला। देखते हैं इस कंडीशन में भी क्या हमें वन मिलेगा। चलो सोल्व करते हैं। थ्री हमारा एज इट इज आएगा, माइनस वन का स्क्वायर, माइनस वन को माइनस वन से मल्टीप्लाई करेंगे, इस तरह से करके देख सकते हो, माइनस वन मल्टीप्लाई में माइनस वन, माइनस माइनस ये हो जाएगा प्लस का, या फिर माइनस साइन से माइनस साइन कैंसिल हो जाएगा, वन को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें यहाँ पर ब्रैकेट के अंदर वन मिलेगा। इसके बाद यहाँ पर देखो ब्रैकेट के बाहर प्लस का साइन है, ब्रैकेट के अंदर माइनस का साइन है, प्लस माइनस ये होगा हमारा माइनस वन हमारा एज इट इज। उसके बाद ये वाला वन है ये भी हमारा एज इट इज आ जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा, थ्री को वन से मल्टीप्लाई करेंगे, थ्री वन जा थ्री हो जाएगा। उसके बाद क्या है हमारे पास, माइनस वन माइनस वन, दोनों वन कैसे हैं, माइनस साइन के साथ हैं। माइनस वाली वैल्यूज हमेशा अपने आप में ऐड हो जाती हैं, लेकिन साइन माइनस का ही रहता है। इन दोनों का साइन माइनस है तो माइनस यहां पर आ गया, ये दोनों ऐड हो जाएंगी, वन और वन ये हो जाएगा हमारा टू, थ्री में से टू को माइनस करेंगे तो रिमाइंडर हमें कितना मिला, वन मिला। गाइज हमने डिवीजन जब किया तो हमें रिमाइंडर वन मिला, और हमने रिमाइंडर थ्योरम का यूज किया तो रिमाइंडर हमें अब भी वन मिला। कौन सा मेथड आपको इजी लगा, क्या ये डिवीजन वाला मेथड इजी लगा या रिमाइंडर थ्योरम से हमने जो रिमाइंडर फाइंड किया है वो इजी लगा? अब यहां पर एक कॉन्सेप्ट और समझ लो, जब भी हमें इस तरह से रिमाइंडर फाइंड करेंगे, रिमाइंडर अगर हमारा जीरो आता है तो उसे हम कहेंगे कि x प्लस वन इसका फैक्टर है, x plus x plus one इसको कंप्लीटली डिवाइड कर देता है। रिमाइंडर में अगर हमें जीरो मिल जाता है तो वो उसका फैक्टर होगा। अगर जीरो के अलावा हमारा कोई भी आंसर आता है तो फैक्टर नहीं होगा उस कंडीशन में। ये सिंपल कॉन्सेप्ट आपको समझना है। इससे रिलेटेड क्वेश्चंस भी आपके देखने को मिलेंगे एक्सरसाइज में भी और एग्जाम्स में भी। अगर जीरो रिमाइंडर मिलता तो हमारा x प्लस वन इसका फैक्टर होता, लेकिन हमें जीरो नहीं मिला है तो x प्लस वन इस पॉलिनोमियल का फैक्टर नहीं होगा। सो रिमाइंडर थ्योरम में डिवीजन कैसे करना है ये मैंने आपको समझा दिया। बिना डिवीजन किए अगर रिमाइंडर फाइंड करना है ये भी मैंने आपको यहां पर समझा दिया। दोबारा से बता देता हूं क्योंकि एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, जिससे भी हम डिवाइड करेंगे यानी कि जो भी डिवाइजर होगा वहां से वेरिएबल की वैल्यू फाइंड कर लेंगे और जो भी हमारा डिविडेंड होगा उसमें वेरिएबल की जगह पर जो भी वैल्यू हमने फाइंड की है वो पुट करके सोल्व कर लेंगे, तो रिमाइंडर हमें यहां पर मिल जाएगा। ये सबसे इजी तरीका है रिमाइंडर थ्योरम से रिमाइंडर फाइंड करने का। सो रिमाइंडर थ्योरम कंप्लीट हुई, ये ही चैप्टर का लास्ट कॉन्सेप्ट था। अब आते हैं कुछ फॉर्मूले इस चैप्टर में जिनको देखते हैं नेक्स्ट पेज पर। अब आपके सामने प्रस्तुत है एल्जेब्रिक आइडेंटिटीज यानी कि फॉर्मूले पॉलिनोमियल्स के क्वेश्चंस को सोल्व करने के लिए। ये सारे के सारे फॉर्मूले, चाहे इनका स्क्रीनशॉट ले लो चाहे इनको अपनी नोटबुक में लिख लो, सारे के सारे फॉर्मूले आपको याद हो जाने चाहिए। इनका यूज कैसे करना है क्वेश्चंस को सोल्व करने के लिए ये आपको बताया जाएगा जब क्वेश्चन हमारे सामने आएंगे एक्सरसाइजेज में। एक्सरसाइज में भी क्वेश्चंस आएंगे, एग्जाम में जरूर इनसे रिलेटेड आपके लिए क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। सो जो भी फॉर्मूले यहाँ पर इस पेज पर लिखे गए हैं ये सारे के सारे याद होने चाहिए, तभी एक्सरसाइज अच्छी तरह से हम सोल्व कर पाएंगे। सो इन्हीं फॉर्मूलों के साथ जो भी हमारा आज का पॉलिनोमियल का इंट्रोडक्शन था ये हो जाता है कंप्लीट। उम्मीद करूंगा सभी कॉन्सेप्ट आपको समझ आए होंगे। अगर आए हैं तो वीडियो को लाइक कर देना, अपने क्लासमेट्स के साथ शेयर कर देना, जितने भी नए स्टूडेंट्स हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। जो भी एजुकेशनल वीडियोस हैं इसी तरह से चैनल पर आती रहेंगी Class 9 से रिलेटेड। जाने से पहले आपको बता दूं हमारा Android App आने वाला है। Android App जैसे ही आएगा उस पर कुछ जो भी स्टडी मटेरियल आएगा, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दिया जाएगा, या फिर गूगल प्ले स्टोर से भी आप डाउनलोड कर सकते हो हमारे Android App को। इसके अलावा टेलीग्राम ग्रुप का भी लिंक दिया गया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जो भी स्टडी मटेरियल है उसके लिंक्स वहां पर शेयर किए जाते हैं, उसको भी ज्वाइन कर लेना है। सो दैट्स इट, मिलता हूं आपसे इसी तरह की नेक्स्ट एजुकेशनल वीडियो में। जाने।